नमस्कार दोस्तो जैसरी किष्णा राधे राधे दोस्तो आज हम आपको ले करके आए हैं दोस्तो आज मैं आपको इस मंदिर के वारे में बताऊँगा की कैसे भगवान भोले नात पाताल लोग से यहाँ पर निकले थे और कैसे निकले यह पूरी जानकारी आपको मिलेगे इस ब्लॉक के माद्यम से तो दोस्तो बने रहने मेरे ब्लॉक पर हमारा सफर शुरू हो चुका है भगवान भोले नात के एक पवित्र धाम पातालेश और महाद्यों के दर्शन करने के लिए तो दोस्तों आज हम आपको भगवान भोले नात के पवित्र धाम पातालेश और महाद्यों के आपको दर्शन कराएंगे और वहीं जाने के लिए हमारा सफर सुरू हो चुका है बहुत ही पावन, बहुत ही दिव्य, बहुत ही प्राचीन आज आपको भगवान फोले नाथ के एक दिव्य धाम पातालेश शर महादेव जो की कानपुरी या सोधा नगर में इस्तित है तो वहां पर हम आपको लेके चलते हैं तो दोस्तो चलते ही पिर प्राचीन आ गये हैं हम मंदिर परिसर पर अभी आपको दर्शन कराएंगे 45 शर महादियों का देख रहे हूं हरे भरे बौधे लगे हैं मंदिर परिसर के अंदर और बहुत ही बड़ा यहां पर ग्राउंड है जहां पर भक्तों की भीड लगती है दोस्तों सावन के सोमबार से पहले ही मैं यह वीडियो सूट करता हूं क्योंकि सोमबार के दिन यहां इदिनी ज़्यादा भीड हो जाती है मेला सा लगता है जैसा कि आप देख रहे हैं पर माला फोल प्रसाद सब आपको यहीं पर मिल जाएगा यहां से आप प्रसाद खरिद सकते हो और चलते हैं मंदिर परसर की तरफ और देखते हैं कि पातालेश और महाद्यों का मंदिर कैसा बना हुआ है दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो कि देखने में मंदिर बहुत ही भव्य बहुत ही खुबसूरत मंदिर है भगवान भोले नाथ कि दिव्यधाम पाताले महादयों के आपको आज दर्शन कराने के लिए लेकर आया हूँ दोस्तों जैसे मंदिर अज परिसर के अंदर प्रिवेश करते हैं तो आपको सब से पहले नंदी जी के दर्शन हूँगे प्यारी सी अपिल अगर अभी तक आप दें वीडियो को लाइक नहीं किये तक लिजयार वीडियो कर दिये लाइक चैनल पर पहली बार वारों चैनल करतीजे सब्सक्राइब और चलते हैं वीडियो की तरफ भगवान भोलिनात पातालिस और महाद्यों के आप दर्शन करने दोस्तों इनका बताते हैं यह अपने आप निकले थे इनका कोई अंत नहीं है महीनों खुदाई होने के बाद भी जब अंत नहीं निकला तो हार करके इसी जगए इनका इस्थान बना दिया गया सुन्दर मंदिर बना दिया गया लोगों की मनते पूरी हुई आस्था बढ़ी तब से यहां पर लोगों की भीड आनिक अठा हो गई और दोस्तों यहां पर म मूर्तिया इस्थापित हैं उनके भी दर्सन कराता हूं रभु स्री राम दरवार माता सेरा वाली के आप दर्सन कर रहे हूं और बजरंग बली जी के आप दर्सन कर रहे हैं इस समय काफी बड़ा मंदिर परिशार हैं दोस्तों यहां पर फक्त आराम से दर्सन करते हैं फग प्राइब प्रॉछ कि यहां पर जिसकी मन्नत्य पूर् 화ाती है वह फ्रसाद प्रशाद भी चढ़ाता है भंडारे भी यहेसों कि आफ़ देख रहा है अ मुझे प्रसाद पाते भंडारा खाते नें और यह मंद्र परिसर में ही आफ़ फंडारा कर सकते हों बहुत जगह यहां पर और यहां पर दोस्तों आकर्षण का केंद्र होती है यह बतक जैसा कि आप देख रहे हैं यह स्रद्धालू आते हैं प्रसाद चणाते हैं और यह बतकों को भी खिलाते हैं क irm यह मंदिर परसर के आज-पास ही नजारा आति हैं तो मंदिर परसर से घुक जुड़ा हुआ एक सरोवर बना हुआ है तालाब बना रहाें और ये अभी अभी बनाय फिरहल ज्यादा अब दिन का नहीं हुआ ये अभी बनाया भी या रहा है बहुत ही खुपसूरत ये तालाब बने कर तयार हो और तयार हो रहा है जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों आज हमने कानपुर या सोधा नगरिस्थित पातालेश और महादेव, जिनको महादेवन के नाम से भी जानते, आप उनको दर्सन कराया मंदिर दिखाया, भगवान भोलेनाथ का दिब धाम, पातालेश और महादेव के दर्सन भी आपने कि दोस्तों, आज का बलोग आपको पैसा लगा, अगर अच्छा लगा है, प्यार इसको करते ना लाइक, चैनल पर पहली बारा है, चैनल करते ना सस्क्राइब, इसी तरह से फक्ती भाव से परिकूर्ड एक वीडियो के साथ आप से फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए, जै ह जै भारत बंदे मातरम